हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to One Day Exam Target. आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel One Day Exam Target पर। यहाँ पर हम देखेंगे सीडीपी के बहुत ही important question, child development and pedagogy से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा और ये सभी एग्जाम के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट वीडियो है, चाहे कोई भी एग्जाम हो, यूपी टेट हो, SUPERTET हो, सी टेट हो, कोई भी एग्जाम, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज के अपने इम्पोर्टेंट इस वीडियो को। क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, किसी भी बालक के मानसिक रूप से अस्वस्थ होने का कारण क्या है? परिवार का वातावरण, कक्षा का वातावरण, पास पड़ोस का वातावरण या सभी? तो उत्तर तो आप सभी को पता चल गया होगा। विकल्प आपका डी सही हो जाता है, ऑप्शन डी, यानी कि परिवार का वातावरण में कक्षा का वातावरण और पास पड़ोस का वातावरण, ये सभी का असर जो है बच्चे के मस्तिष्क पर सकारात्मक और नकारात्मक रूप में पड़ता है और इन्हीं वातावरण के परिणाम स्वरूप वो कुछ भी सीख पाता है या नहीं सीख पाता है, तो इसी वातावरण का असर होता है इसके सीखने में। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, संवेग क्या है? संवेग में प्यार व स्नेह आएगा, क्रोध व भय, या उत्तेजना या भाव में परिवर्तन, या कोई नहीं। तो संवेग आपका ऑप्शन सी सही हो जाता है, उत्तेजना या भाव में परिवर्तन है। संवेग व्यक्ति के आंतरिक भावों के अचानक तीव्र होने और विवेक प्रक्रिया के नियंत्रण से मुक्त व्यवहार प्रदर्शित होने की स्थिति है। यानी कि ऐसा जो संवेग होता है उसमें विवेक आपका खो जाता है, ठीक है। इस स्थिति में मनुष्य उत्तेजित हो जाता है और अपने भावों पर नियंत्रण नहीं रख पाता है, विवेक काम नहीं करता है उसका, ठीक है। विकल्प आपका सी सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सीखने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान क्या है? सीखने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान आपको बताना है। पाठ्यपुस्तक का पठन है, रुचि है, अनुभव या जिज्ञासा। ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है। सीखने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान है जिज्ञासा। आपके अंदर अगर जिज्ञासा नहीं होगी तो सीखने का आपका मन नहीं करेगा। तो सीखने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान है आपके अंदर जिज्ञासा होनी होनी चाहिए, क्यूरियोसिटी होनी चाहिए, ठीक है। ऑप्शन डी सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे हम। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था सामाजिक परंपराओं के हस्तांतरण में सबसे अधिक योगदान करती है? कौन सी संस्था है? परिवार, विद्यालय, पड़ोस, जो सामाजिक परंपराओं के हस्तांतरण में सबसे अधिक योगदान करती है। ऑप्शन आपका ए सही होगा, परिवार है। परिवार बालक का प्रथम विद्यालय माना जाता है, प्रथम पाठशाला माना जाता है, जहां पर वह अनौपचारिक, ध्यान दीजिएगा कैसी शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा ये ग्रहण करता है और बालक के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है परिवार। और सामाजिक पारिवारिक परंपराओं के स्थानांतरण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है कौन? परिवार।
उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आ रहा है। अच्छे से समझ आ रहा है तो एक बार जल्दी से फटाफट से सभी स्टूडेंट वीडियो को लाइक करेंगे, जल्दी से वीडियो को लाइक करेंगे और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलेंगे। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार मूर्त संक्रियाओं का स्तर किस अवधि में घटित होता है? पियाजे के अनुसार आपको बताना है जो मूर्त संक्रियाओं का स्तर है किस अवधि में घटित होता है, कब से कब तक में। चलिए ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही हो जाता है, सात से ग्यारह वर्ष के बीच में। पियाजे ने बालक के संज्ञानात्मक विकास को चार चरणों में बांटा है। चार चरण आपको पता ही होंगे। पहला है संवेद संवेदनात्मक गामक स्तर जो जीरो से दो वर्ष तक होता है। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक स्तर जो दो से सात वर्ष तक चलता है। तीसरा है मूर्त संक्रियात्मक स्तर जो सात से ग्यारह वर्ष तक होता है। और चौथा है औपचारिक संक्रियात्मक स्तर जो ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक चलता है। यानी कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष की आयु वर्ग में आती है। क्लियर हो गया? बहुत बढ़िया। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बालक में अपराधी प्रवृत्ति के विकसित होने का मुख्य कारण क्या है? अपराधी प्रवृत्ति विकसित होने का मुख्य कारण आपको बताना है। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है परिवार का वातावरण। बालक के अपराधी प्रवृत्ति के विकास के लिए चारों विकल्प में से सबसे परफेक्ट ऑप्शन आपका ए होता है, बालक का परिवार और उसका वातावरण पूर्ण पूर्ण रूप से उत्तरदायी होता है। परिवार में जो विवाद चल रही होती है, समस्याएं हो रही होती है, उसे बालक के मानसिक विकास पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। एक मनोवैज्ञानिक है कुप्पू स्वामी, कुप्पू स्वामी, इनका कोटेशन पूछा जाता है तो इन्होंने कहा कि बाल अपराध का सबसे महत्वपूर्ण कारक, जो बाल अपराध का सबसे महत्वपूर्ण कारण है, वो बालक द्वारा परिवार के दुर्व्यवहार का अनुभव किया जाना है। ठीक है, ये कोटेशन भी याद रखिएगा किसका है, मनोवैज्ञानिक कुप्पू स्वामी का है। और ये बच्चों में अपराधी प्रवृत्ति विकसित होने के ऊपर इन्होंने अपना ये कोटेशन दिया है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे हम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विशिष्ट बालकों की शिक्षा हेतु शिक्षक को ध्यान देना चाहिए किस पर? अपने पहनावे पर, अनुशासन पर, व्यक्तिगत आवश्यकताओं और समस्याओं पर या पाठ्यक्रम पर? बहुत बढ़िया, विकल्प आपका सी सही हो जाता है, व्यक्तिगत आवश्यकताओं व समस्याओं पर। विशिष्ट बालकों की शिक्षा हेतु शिक्षक को, विशिष्ट बालकों की शिक्षा हेतु शिक्षक को बालक के व्यक्तिगत आवश्यकताओं और उनकी समस्याओं पर विशेष ध्यान देना चाहिए, जिससे कि उनका अधिगम कार्य आराम से सुगमतापूर्वक चल सके।
इस प्रकार की शिक्षा में छात्र शिक्षक संबंध सौहार्दपूर्ण होना बहुत ज़रूरी होता है और शिक्षक बालक की आवश्यकताओं और समस्याओं को जान ले जिससे कि उसका निराकरण भी कर सके, ये सबसे ज़रूरी होता है। तो शिक्षक को क्या ध्यान देना चाहिए? व्यक्तिगत जो उनकी आवश्यकताएं हैं, जो उनकी समस्याएं हैं, उस पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है, जिससे कि निराकरण आसानी से हो सके। अगले क्वेश्चन पर हम आएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, समायोजन शिक्षा का मुख्य कार्य क्या है? समायोजन शिक्षा का मुख्य कार्य आपको बताना है क्या है। चलिए आपको दो से चार सेकंड का टाइम देते हैं। विकल्प थोड़े से बड़े हैं तो आराम से ध्यान से आप लोग पढ़ लीजिए। विद्यालय न आने वाले बच्चों को विद्यालय में लाना सही है। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को मुख्य धारा में लाना, ये भी सही है। विशेष व सामान्य बच्चों को साथ साथ पढ़ने, ये भी सही है। तो विकल्प आपका डी ही सही हो जाता है क्योंकि सारे ऑप्शन सही हैं। ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है। समायोजन शिक्षा का मतलब है कि सभी बच्चों को एक साथ करना, समायोजित कर लेना, एक कर लेना। तो एनसीएफ 2005 में कहा गया है, 2005 में समायोजन शिक्षा की संस्तुति की गई है। तो इसमें कहा गया है इस प्रकार के शिक्षा में विभिन्न बुद्धि लब्धि वाले छात्र, विभिन्न बुद्धि लब्धि जो कमजोर हों, जिसको कम पढ़ने आ रहा हो, जिनको बहुत ज़्यादा तेज है, प्र-, प्रतिभाशाली है, कुशाग्र बुद्धि के, यानी कि सभी बुद्धि लब्धि वालों को एक साथ एक ही कक्षा में शिक्षा प्रदान करना। तो इससे छात्रों में समायोजन की क्षमता का विकास होता है, एडजस्टमेंट होता है, एक दूसरे के साथ ही एडजस्ट करना सीख जाते हैं और शिक्षक छात्रों की समस्याओं को आसानी से समझ सकता है और उन्हें उपयुक्त समाधान भी करता है और इसमें विशेष आवश्यकता वाले बच्चों का भी ध्यान रखा जाता है। तो कहने का मतलब समायोजित करके सबको एक साथ लाया जाता है। अगले क्वेश्चन पर हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है, सृजनात्मक बालक में निम्न में से कौन सा गुण नहीं है? जो क्रिएटिव चाइल्ड होते हैं उनमें कौन सा गुण नहीं है? क्वेश्चन आपको ध्यान से पढ़ना है, लास्ट तक पढ़ना है, कहीं पे हाँ पूछा जाता है या नहीं पूछा जाता है। तो खोजपूर्ण प्रवृत्ति, अच्छी अंतर्दृष्टि या क्रियाशीलता या सीमित रुचियां, कौन सा गुण नहीं है? सीमित रुचियां, सीमित वर्ड यहाँ पर सही नहीं लगा हुआ है, ठीक। विकल्प आपका डी सही हो गया यहाँ पर। सीमित रुचियां ये सृजनात्मक बालक के गुण की कैटेगरी में नहीं आएगी। तो जो सृजनात्मक बालक होता है, तो सबसे पहले ये जानिए कि सृजनात्मकता किसे कहते हैं। सृजनात्मकता किसी नवीन विचारों या नए वस्तुओं के प्रतिपादन से संबंधित होता है, यानी कि इसमें नए विचार आते रहते हैं, नई वस्तुओं की खोज की जाती रहती है, यानी कि सब कुछ नया नया चलता रहता है। क्रिएटिव माइंड होता है जो नया कुछ सोचता है, डिफरेंट सोचता है। तो सृजनात्मक बालक नवाचारी होते हैं। इस प्रकार के बालकों में खोजपूर्ण प्रवृत्ति, क्रियाशीलता, अच्छी अंतर्दृष्टि पाई जाती है, जिससे वे समस्या के लिए किसी नवीन मार्ग की खोज करते हैं, कुछ नया खोजते हैं। सृजनात्मक बालकों की रुचियां असीमित होती हैं, सीमित नहीं होती है, सीमित से बांधा नहीं जा सकता। ठीक, ऑप्शन आपका यहाँ पर डी सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन पर हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यदि कोई छात्र असामाजिक व्यवहार का प्रदर्शन कर रहा हो तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है। उसके व्यवहार का कारण जानना चाहिए कि वो इस तरीके का व्यवहार क्यों प्रदर्शित कर रहा है। किसी विद्यार्थी द्वारा यदि असामाजिक व्यवहार का प्रदर्शन किया जाता है तो शिक्षक को सबसे पहले इसके इस व्यवहार के कारणों को जानना बहुत ज़रूरी होता है कि किस वजह से इसके अंदर ये चीज़ें उत्पन्न हो रही हैं, जो असामाजिक व्यवहार ये कर रहा है किसका परिणाम है, किस वजह से इसके अंदर ये चीज़ें आ रही हैं, जिससे कि उन कारणों का समाधान किया जा सके और उसके व्यवहार में वांछित परिवर्तन किया जा सके। जब कारण आप जानेंगे तभी उसके अंदर वांछित परिवर्तन आप कर सकेंगे। क्लियर है? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध किससे नहीं है? शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध किससे नहीं है? चार विकल्प आप सभी के सामने हैं। तो शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध मानव व्यवहार का अध्ययन इससे हंड्रेड परसेंट है, मानसिक प्रक्रियाओं का अध्ययन बिल्कुल है, सीखने के तरीकों का अध्ययन बिल्कुल है, संचार माध्यमों का अध्ययन, तो इस तरीके से आपका विकल्प डी सही होता है। यहाँ पर पूछा जा रहा है शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध किससे नहीं है। ठीक, ऑप्शन आपका डी सही होता है। शिक्षा मनोविज्ञान के अंदर अंतर्गत बालक का व्यवहार, ठीक है, बालक का व्यवहार, मानसिक प्रक्रियाओं और अधिगम के तरीकों का अध्ययन किया जाता है। अधिगम यानी कि सीखने के तरीकों का अध्ययन अध्ययन किया जाता है कि बच्चे किस तरीके से सीख रहे हैं, बच्चे का व्यवहार कैसा है, उसकी मानसिक प्रक्रियाएं किस तरीके से चल रही हैं, जिससे कि बालक का शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में मतलब आप योगदान कर सके, उसके शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में आपका योगदान हो सके और उसकी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया आराम से सुगमतापूर्वक चलती रहे। इसका अध्ययन सूचना प्रौद्योगिकी के अंतर्गत नहीं आता है। ठीक है, चलिए, यानी कि संचार माध्यमों का अध्ययन शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित नहीं है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे हम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? विकास का सिद्धांत कौन सा नहीं है? विकास लंबवत न होकर के वर्तुलाकार होता है, ये विकास का सिद्धांत है। विकास क्रमबद्ध होता है, हंड्रेड परसेंट ये विकास का सिद्धांत है, क्रमबद्ध ही होता है। विकास निरंतर होता है, ये भी सही है। तो सही आपका डी नहीं है, यानी कि यहाँ पर पूछा जा रहा है सिद्धांत नहीं है, तो विकल्प आपका डी सही होता है। विकास मशीनी प्रक्रिया है, तो ये सही नहीं सिद्धांत। विकास मशीनी प्रक्रिया नहीं होती है, विकास निरंतर चलने वाली एक प्रक्रिया है जिसमें बालक के जीवन के सभी कारक भाग लेते हैं और ये विकास जीवन पर्यंत चलता रहता है। ठीक है, तो विकास मशीनी प्रक्रिया ना होकर के एक आप कह सकते हैं जैविक प्रक्रिया है, या फिर ये निरंतर कंटिन्यू चलती है, चलती ही रहती है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे, नेक्स्ट है। अच्छा, वृद्धि और विकास में आप तीन अंतर हमें बताइए। कमेंट सेक्शन में जल्दी से वृद्धि और विकास में आप हमें तीन अंतर बताइए, बहुत ही आसान से अंतर हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के अनुसार बाल विकास की कौन सी अवस्था सबसे जटिल व कठिन है? बाल विकास की कौन सी अवस्था है जो सबसे जटिल और कठिन है? शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, किशोरावस्था। बाल विकास की दृष्टि से किशोरावस्था सबसे जटिल और कठिन अवस्था मानी जाती है, क्योंकि इस अवस्था में जो किशोर या किशोरियाँ होते हैं उनमें तेजी से शारीरिक, मानसिक और व्यवहारिक परिवर्तन होता रहता है। तो बड़ी तेजी से ये तीनों परिवर्तन होते हैं, जिस कारण से इनमें समायोजन की क्षमता का अभाव होता है। जब समायोजन की क्षमता आप में नहीं होगी तो आप तनाव में रहेंगे, तो एडजस्टमेंट नहीं होता है तो तनाव अपने आप आ जाता है। स्टैनले हॉल का एक बहुत ही फेमस कथन है, किशोरावस्था बड़े ही संघर्ष, तनाव और तूफान का काल है। ये कथन किसका है? स्टैनले हॉल का है और ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक ने व्यक्ति को किस आधार पर बांटा है? चिंतन व कल्पना शक्ति के आधार पर, प्रभुतापूर्ण व अधीनस्थ पूर्णता के आधार पर, या स्वतंत्रता व निर्भरता के आधार पर, या कोई नहीं। विकल्प आपका यहाँ पर सही हो जाता है ए, चिंतन व कल्पना शक्ति के आधार पर। मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक ने व्यक्ति को उसके चिंतन और कल्पना शक्ति के आधार पर वर्गीकृत किया है। विकल्प आपका ए सही हो जाता है। चलते हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला है, वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक हैं। वृद्धि को कौन से कारक प्रभावित करते हैं? पर्यावरण, स्वास्थ्य, आहार। ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है, ये सभी। वृद्धि क्या है? आपसे मैंने अभी अंतर पूछा वृद्धि और विकास में अंतर, तो यहाँ पर आपको बता देते हैं वृद्धि क्या है। वृद्धि निश्चित समय और निश्चित सीमा तक चलने वाली प्रक्रिया है। एक निश्चित सीमा और एक निश्चित समय के बाद वृद्धि की प्रक्रिया नहीं होती है। और वृद्धि को निम्न कारण प्रभावित करते हैं, कौन से? पर्यावरण, स्वास्थ्य और आहार। ठीक, बहुत ही क्लियर सा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा इसका एक्सप्लेनेशन है। हमारा अगला क्वेश्चन है, आंशिक दृष्टि दोष युक्त बालक का कक्षा व्यवहार कैसा होता है? वह पुस्तक को आंखों के निकट ला करके पढ़ता है, सही बात है। वह शिक्षक से अक्षर स्पष्ट ना दिखने की शिकायत करता है, बिल्कुल सही है। श्याम पट्ट पर लिखे हुए को नोटबुक में नहीं उतार पाता है, ये भी सही बात है। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन डी सही हो जाता है, पूरा उपरोक्त सभी ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है, हंड्रेड परसेंट। ये सारी चीज़ें। आंशिक दृष्टि दोष युक्त बालक अक्षरों को स्पष्ट रूप से ना देख पाने के कारण उसकी अधिगम प्रक्रिया बाधित होती है। तो इस समस्या को दूर करने के लिए बालक इन क्रियाओं को अपनाता है। वह पुस्तकों को आंखों के निकट ला करके पढ़ता है। श्यामपट पर स्पष्ट ना देख पाने के कारण उस पर लिखे गए विषय वस्तु को अपने नोटबुक में नहीं लिख पाता। इसके लिए शिक्षक को स्पष्ट व बड़ा लिखने की शिकायत करता है और शिक्षक को उसकी बात को मानना चाहिए, स्पष्ट और बड़ा लिखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे हम। अगला हमारा क्वेश्चन है, भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा किसे माना जाता है? भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा किसे माना जाता है? पूर्व प्राथमिक विद्यालय को, प्लेवे विद्यालय को या घर को? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, घर को माना जाता है। भारत का जो प्राथमिक विद्यालय उसका परिवार एवं घर होता है, जहाँ वह बोलना सीखता है। इसलिए परिवार एवं घर को ही बालक की भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा माना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन पर हम आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा, प्रयास व त्रुटि में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? अभ्यास है, प्रेरणा, लक्ष्य या वाद विवाद। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है सी, लक्ष्य है। देखिए सबसे पहले तो ये जानिए प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, तो इसके प्रतिपादन किया था थॉर्नडाइक ने। अब यहाँ पर देखिए किसी लक्ष्य की प्राप्ति की प्रक्रिया में कई प्रकार की क्रियाएं की जाती हैं। लक्ष्य को पाने के लिए क्रियाएं की जाती हैं ना, जिसमें त्रुटि होने की संभावना रहती है। तो बालक के द्वारा गए की गई त्रुटियों को पुनः पुनः सुधार करके अपने लक्ष्य तक पहुंचा जाता है। बात समझ में आई? प्रयास व त्रुटि में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? लक्ष्य। लक्ष्य की तरफ हम बढ़ रहे हैं तभी तो गलतियां कर करके कर करके उसमें सुधार करके, अच्छा हम गलती कर रहे हैं, अगर हमारे पास एक लक्ष्य नहीं होता फिर उसमें हम सुधार क्यों करते हैं? गलती करते फिर वहीं पर रुक जाते। लेकिन हमारे पास लक्ष्य ये है जब तक हम सुधार नहीं करेंगे तब तक यहाँ तक नहीं पहुँचेंगे। तो हम बार बार इसमें सुधार करेंगे और सुधार करेंगे, त्रुटि तो की, लेकिन जब प्रयास करेंगे किस लिए करेंगे? लक्ष्य के लिए करेंगे, तो हम लक्ष्य की तरफ पहुँचेंगे। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे हम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, शिक्षक को गृह कार्य की जांच करनी चाहिए, कब करनी चाहिए? कभी कभी या कभी नहीं, या नियमित या जब छात्र कहे। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाता है सी, शिक्षक को नियमित रूप से छात्रों को दिए गए गृह कार्य की जांच करनी चाहिए, जिससे कि बालकों में आवश्यक सुधार किया जा सके और बालकों की शिक्षण के प्रति रुचि बनी रहे। ठीक, आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बुरी आदतों को सुधारा जा सकता है किसके द्वारा? बुरी आदतों को किसके द्वारा सुधारा जा सकता है? डांट डपट कर, दोषारोपण करके, अनुबंधन के द्वारा, या ये सभी चीजें होती हैं बुरी आदतों को सुधारने के लिए। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही हो जाता है, अनुबंधन के द्वारा। क्रिया प्रसूत अनुबंधन द्वारा बच्चों की बुरी आदतों को सुधारा जा सकता है। जब बालक कोई बुरा कार्य करता है तो उसे उस कार्य के परिणाम के रूप में नकारात्मक पुनर्बलन देना चाहिए। कैसा पुनर्बलन? नकारात्मक पुनर्बलन देना चाहिए। इस क्रिया के बार बार दोहराए जाने पर वह उस कार्य को करना छोड़ देगा। तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है, अनुबंधन के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, कम गति से सीखने वाले बच्चों की मुख्य विशेषता क्या होती है? जो बच्चे कम गति से सीख रहे होते हैं उनकी मुख्य विशेषता क्या होती है? उनमें किसी न किसी प्रकार की अक्षमता होती है जो उसके ज्ञानार्जन व शैक्षिक उपलब्धि को प्रभावित करती है, या उनमें कक्षा में समायोजन में कोई कठिनाई उत्पन्न नहीं होती है, उन्हें केवल गणित में कठिनाई होती है। ऑप्शन कौन सा सही होगा? मुख्य विशेषता ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता है। उनमें सॉरी उनमें किसी न किसी प्रकार की अक्षमता होती है। पहले तो ये जानिए, कम गति से सीखने वाले बालकों की जो बुद्धि लब्धि होती है वो कम होती है और उनका मानसिक विकास अवरोधित होता है, जिसके कारण बालकों में अधिगम संबंधी अक्षमता पाई जाती है जो उसके ज्ञानार्जन और शैक्षिक उपलब्धि को प्रभावित करती है। तो विकल्प आपका यहाँ पर ए सही हो जाता है हंड्रेड परसेंट। अगले क्वेश्चन पर हम चलेंगे। नेक्स्ट है, दृष्टि दोष से युक्त बच्चों को आकृतियों का ज्ञान देना चाहिए किस तरीके से? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन बी, त्रिआयामी आकृतियों के स्पर्श द्वारा। जो थ्री डायमेंशनल होती हैं, थ्री डायमेंशनल आकृतियां उनके स्पर्श के द्वारा, जो दृष्टि दोष यानी कि जिनको दिखाई नहीं देता तो स्पर्श के द्वारा आकृतियों का ज्ञान कराना चाहिए हमें। ब्रेल लिपि में त्रिआयामी आकृतियों का समूह होता है, तो ब्रेल लिपि होती है ना इसके लिए, तो ब्रेल लिपि का प्रयोग करना चाहिए जिसे स्पर्श करके उसकी पहचान बच्चे कर सके और इसी के आधार पर बालकों द्वारा अधिगम संपन्न कराया जाता है। क्लियर है?
चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। अगला हमारा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी अक्षमता केवल जन्मजात होती है? कौन सी अक्षमता है जो केवल जन्मजात होती है? दृष्टि दोष, श्रवण दोष, मूक बधिर या मंदबुद्धि। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही हो जाता है, मंदबुद्धि। आनुवंशिक दोष के कारण, जेनेटिक, ये जेनेटिक होता है, जेनेटिक दोष के कारण बालक का मानसिक विकास प्रभावित होता है। मानसिक विकास को जन्मजात माना जाता है, अतः मंद बुद्धि जो होती है वो क्या होती है? जन्मजात होती है। जो मानसिक विकास है वो जन्मजात माना जाता है, मानसिक विकास जन्मजात माना जाता है, तो जो मंद बुद्धि है वो भी जन्मजात होती है। तो अक्षमता भी आपकी ये क्या होगी? जन्मजात होगी। अक्षमता जो मंद बुद्धि वाली अक्षमता वही ना। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी इकाई का उपयोग सुनने की क्षमता की जांच हेतु किया जाता है? सेंटीमीटर, डेसिबल, डेसीपाइन या देसी बिंदु। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है बी, डेसिबल। ऑप्शन बी सही हो जाता है डेसिबल। तो ध्वनि मापन की इकाई डेसिबल होती है, डेसिबल। इसके प्रयोग से ध्वनि की तीव्रता और मंदता ज्ञात होती है। व्यक्ति की सुनने की क्षमता लगभग 40 से 50 डेसिबल होती है। कितनी होती है? 40 से 50 डेसिबल होती है सुनने की क्षमता। अगले क्वेश्चन पर हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस प्रकार के बच्चों की शिक्षा हेतु सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया जाता है? सांकेतिक भाषा का प्रयोग किस बच्चे के लिए करेंगे? ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही हो जाता है, जो मूक बधिर होते हैं, जो बच्चे सुनने और बोलने में अक्षम होते हैं, इन्हें सांकेतिक भाषा का प्रयोग करके उनका अधिगम कार्य कराया जाता है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही हो जाता है। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से कौन सा वाद बच्चों को अपना ज्ञान स्वयं निर्माण करने का अवसर प्रदान करता है? व्यवहारवाद, संज्ञानवाद, रचनावाद या ज्ञानवाद? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है सी, रचनावाद। रचनावाद या सृजनात्मकतावाद बच्चों को अपना ज्ञान स्वयं निर्माण करने का अवसर अवसर प्रदान करता है, जिसमें बालक स्वतंत्रतापूर्वक अपनी क्षमता का विकास करता है। ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। समाजमिति तकनीकी का प्रयोग किया जाता है किसमें? आर्थिक स्तर की जांच में, समाज के सर्वेक्षण में, समाजीकरण की जांच में, यह आपका ऑप्शन डी सही होता है। ऑप्शन सी सही होता है इसमें, समाजीकरण की जांच में समाजमिति तकनीकी का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है। समाजीकरण किसे कहते हैं? सहयोग की भावना का विकास करना ही समाजीकरण कहलाता है। इसकी जांच करने के लिए समाजमिति तकनीक का प्रयोग किया जाता है। विकल्प आपका सी सही होता है। अगले क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, निम्न आर्थिक स्तर का प्रभाव निम्न में से किस पर नहीं पड़ता है? आत्मसम्मान पर, सीखने की क्षमता पर या उच्च संस्थान में प्रवेश पर, जीवन यापन पर।
ऑप्शन हमारा बी सही हो जाता है, सीखने की क्षमता पर। निम्न आर्थिक स्तर का प्रभाव सीखने की क्षमता पर नहीं पड़ता है, क्योंकि सीखना आर्थिक से कोई मतलब नहीं है इसका। सीखने का सीधा सीधा मतलब आपके मानसिक एवं व्यवहारिक प्रक्रिया से है। सीखना एक मानसिक और व्यवहारिक प्रक्रिया है, इसका आर्थिक स्तर से कोई लेना देना नहीं है। आप चाहे जिस भी फैमिली से बिलोंग करते हैं या चाहे जैसी भी आपकी इकोनॉमिक कंडीशन हो। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक प्रभावी शिक्षक के लिए आवश्यक हो जाता है क्या? वह उच्च जाति से संबंधित हो? बिल्कुल नहीं। उसका उच्च सामाजिक आर्थिक स्तर हो? बिल्कुल भी नहीं। वह संप्रेषण में निपुण हो? ऑप्शन आपका सी सही होगा। उसका कम्युनिकेशन अच्छा हो, कम्युनिकेशन स्किल अच्छी हो, आपके पास कितना भी नॉलेज हो, लेकिन अगर आप कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, बच्चों तक पहुंचा नहीं पा रहे हैं अपनी जानकारी को, तो बेकार है। तो कहने का मतलब एक प्रभावी शिक्षक के लिए आवश्यक है कि वह संप्रेषण में निपुण हो। संप्रेषण के माध्यम से ही शिक्षक अपनी बात को विद्यार्थी के समक्ष एक कह सकते हैं कुशलता के साथ स्पष्ट कर सकता है और विद्यार्थी की बात को धैर्यपूर्वक सुन सकता है। कहने का मतलब एक प्रभावी शिक्षक के लिए संप्रेषण में निपुणता आवश्यक है। ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी सृजनात्मकता की विशेषता नहीं है? मौलिकता इसकी विशेषता है, कुछ ओरिजिनल चीज खोजना। उत्पादकता इसकी विशेषता है। अपरिवर्तनशीलता नवीन ज्ञान की खोज भी है। ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है, अपरिवर्तनशीलता सृजनात्मकता की विशेषता नहीं है। सृजनात्मकता के जो मूल तत्व होते हैं, उत्पाद होता है, मौलिकता होती है, नवीन ज्ञान की खोज होती है, यही सब इसकी प्रमुख विशेषता है। ठीक है, अपरिवर्तनशीलता सृजनात्मकता से संबंधित नहीं होता है, बल्कि परिवर्तनशीलता सृजनात्मकता की आवश्यकता है। ऑप्शन आपका सी यहाँ पर हो जाता है सही। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आपके पूरे थर्टी क्वेश्चन यहाँ पर हो जाते हैं कंप्लीट। आपको कैसे लगे हमेशा की तरह अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। और चलिए एक बार जल्दी से कर लेते हैं फटाफट से सुपरफास्ट रिवीजन। क्वेश्चन हमारा, किसी भी बालक के मानसिक रूप से अस्वस्थ होने का कारण क्या है? ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है, परिवार का वातावरण, कक्षा का वातावरण, पास पड़ोस का वातावरण से भी सही होगा। नेक्स्ट है, संवेग क्या है? संवेग ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है, उत्तेजना या भाव में परिवर्तन है। नेक्स्ट है, सीखने की प्रक्रिया का प्रथम क्वेश्चन है, सीखने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान क्या है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, जिज्ञासा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था सामाजिक परंपराओं के हस्तांतरण में सबसे अधिक योगदान करती है? तो विकल्प यहाँ पर आपका ए सही हो जाता है, परिवार है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पियाजे के अनुसार मूल संक्रिया संक्रियाओं का स्तर किस अवधि में घटित होता है? तो विकल्प आपका सी सही हो जाता है, सात से ग्यारह वर्ष। नेक्स्ट है, बालक में अपराधी प्रवृत्ति के विकसित होने का मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही होता है, परिवार का वातावरण।
अगला क्वेश्चन है, विशेष बालकों की शिक्षा हेतु शिक्षक को ध्यान देना चाहिए किस पर? व्यक्तिगत आवश्यकताओं व समस्याओं पर। विकल्प सी सही होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, समायोजन शिक्षा का मुख्य कार्य क्या है? ऑप्शन आपका डी सही होगा, विद्यालय न आने वाले बच्चों को विद्यालय में लाना, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को मुख्यधारा में लाना, विशेष व सामान्य बच्चों को साथ साथ पढ़ने की सुविधा देना। अगले क्वेश्चन पर हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सृजनात्मक बालक में निम्न में से कौन सा गुण नहीं पाया जाता है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी सही हो जाता है, सीमित रुचियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई छात्र असामाजिक व्यवहार का प्रदर्शन कर रहा है तो शिक्षक को क्या चाहिए? ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, उसके व्यवहार का कारण जानना चाहिए। ऑप्शन बी सही हो जाता है। नेक्स्ट है, शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध किससे नहीं है? शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध ऑप्शन डी सही होता है, संचार माध्यमों का अध्ययन। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? विकास का सिद्धांत ऑप्शन आपका डी सही होता है, विकास मशीनी प्रक्रिया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के अनुसार बाल विकास की कौन सी अवस्था सबसे जटिल व कठिन है? तो ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाता है, किशोरावस्था। अगला क्वेश्चन, मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक ने व्यक्ति को किस आधार पर बांटा है? तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता है, चिंतन व कल्पना शक्ति के आधार पर। क्वेश्चन है, वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक कौन है? ऑप्शन डी सही हो जाता है, पर्यावरण, स्वास्थ्य और आहार। ऑप्शन सभी सही होता है। नेक्स्ट है, आंशिक दृष्टि दोष युक्त बालक का कक्षा व्यवहार कैसा होता है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी सही होता है, वह पुस्तक को आंखों के निकट ला करके पढ़ता है, वह शिक्षक से अक्षर स्पष्ट न दिखने की शिकायत करता है और श्यामपट्ट पर लिखी हुई नोटबुक को, जो नोट है उसे बुक में, जो श्यामपट्ट पर लिखा हुआ नोट है उसे वो नोटबुक में नहीं उतार पाता है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे, भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा किसे माना जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, घर को। अगला प्रयास व त्रुटि में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है, लक्ष्य। नेक्स्ट है, शिक्षक को गृह कार्य की जांच करनी चाहिए। ऑप्शन सी नियमित रूप से, जिससे कि बच्चों की कमियों को जान सके और बच्चों की रुचि बनी रहे। बुरी आदतों को सुधारा जा सकता है किसके द्वारा? ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है, अनुबंधन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कम गति से सीखने वाले बच्चों की मुख्य विशेषता क्या होती है? ऑप्शन ए सही होता है, उनमें किसी न किसी प्रकार की अक्षमता होती है जो उसके ज्ञानार्जन और शैक्षिक उपलब्धि को प्रभावित करती है। नेक्स्ट है, ये दृष्टि दोष से युक्त बच्चों को आकृतियों का ज्ञान देना चाहिए किसके द्वारा? ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाता है, त्रिआयामी आकृतियों के स्पर्श के द्वारा, थ्री डायमेंशनल जो फिगर्स होते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी अक्षमता केवल जन्मजात होती है? तो ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है, मंदबुद्धि। अगला हमारा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी इकाई का उपयोग सुनने की क्षमता की जांच के हेतु किया जाता है? तो ऑप्शन आपका बी सही हो जाता है, डेसिबल। सुनने की क्षमता जो होती है, व्यक्ति की सुनने की क्षमता लगभग 40 से 50 डेसिबल होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, किस प्रकार के बच्चों की शिक्षा हेतु तो सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाता है, मूक बधिर बच्चे सुनने और बोलने में अक्षम होते हैं, इसलिए इन्हें सांकेतिक भाषा का प्रयोग करके उनका अधिगम कार्य कराया जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा वाद बच्चों को अपना ज्ञान स्वयं निर्माण करने का अवसर प्रदान करता है? तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाता है, रचनावाद या सृजनात्मकतावाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज में तकनीक का प्रयोग किया जाता है किस लिए? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, समाजीकरण की जांच में। नेक्स्ट है, निम्न आर्थिक स्तर का प्रभाव निम्न में से किस पर नहीं पड़ता है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है, सीखने की क्षमता पर। ऑप्शन बी सही होता है, सीखने की क्षमता। सीखना क्या एक मानसिक और व्यवहारिक प्रक्रिया है, इसलिए आर्थिक स्तर का प्रभाव सीखने की क्षमता पर नहीं पड़ता है। नेक्स्ट है, एक प्रभावी शिक्षक के लिए आवश्यक क्या है? एक प्रभावी शिक्षक के लिए आवश्यक है कि वह संप्रेषण में निपुण हो। ऑप्शन सी सही हो जाता है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सी सृजनात्मकता की विशेषता नहीं है? तो विकल्प यहाँ पर आपका सी सही हो जाता है, अपरिवर्तनशीलता। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपके पूरे थर्टी क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट। तीस में से आपने कितना सही किया आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएंगे। उम्मीद है कि आपको ये क्लास बहुत ही पसंद आई होगी। तीस क्वेश्चन समझिए एक तरीके से आप एग्जाम हॉल में बैठे थे और क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे। तो आप लोग बताइएगा फटाफट से कि आपको सीडीपी में पूरे कितने मार्क गेन हुए, कितने मार्क्स आपने गेन किए, तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल आप सभी के लिए, आज का सवाल आप सभी के लिए, मनोविज्ञान के अनुसार बाल विकास की कौन सी अवस्था सबसे जटिल व कठिन है? शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था, इनमें से कोई नहीं। विकल्प कौन सा सही होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएंगे। हमें आपकी कमेंट का इंतजार रहेगा और हमेशा की तरह आप लोग अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, आपको क्लास कैसी लगी। तो इसी के साथ ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और जाते जाते आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, thank you so much, love you all, bye bye and take care, जय हिंद।